हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे इस YouTube channel magical education में फिर से स्वागत है। दोस्तों, पिछले कुछ वीडियोस में मैंने किसी rubik's cube को completely solve करना बताया और कुछ pattern भी सिखाए। अगर आपने वो वीडियोस न देखा हो तो आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक और pattern बनाना सिखाऊंगा जिसे Diagonal कहते हैं। उसे बनाने से पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं दोस्तों diagonal pattern होता क्या है। तो जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, मेरे पास एक और rubik's cube है जिसमें मैंने पहले से ही diagonal pattern बनाया है। इस diagonal pattern में अप सरफेस और बॉटम सरफेस completely कलर्ड होते हैं और साइड के सरफेस में डायगोनली आपके कलर्स मिलते हैं। आप जैसे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको Diagonal पे सेम कलर्स मिल रहे होंगे। चलिए फ्रेंड्स, इसी pattern को हम लोग बनाना सीखते हैं। तो फ्रेंड्स, इस pattern को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक completely solve Rubik's cube चाहिए और उसको हम लोग, उस पर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। ये फॉर्मूला क्या है? फ्रंट बैक राइट लेफ्ट, और सभी हम लोग क्लॉकवाइज अप्लाई करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अप्लाई करते हैं। आप कोई भी rubik cube को किसी भी तरफ से पकड़ सकते हैं और उस पर यह फॉर्मूला लगाएंगे। तो सबसे पहले है front, back, right and left. Friends, आपको यही फॉर्मूला तब तक लगाना है जब तक कि अपर और बॉटम सरफेस फिर से completely कलर्ड न हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर से इसको अप्लाई करते हैं। Front clockwise, back clockwise, right clockwise and left clockwise. फिर से इसको अप्लाई करते हैं। Front clockwise, back clockwise, right clockwise and left clockwise. तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारा अपर सरफेस और बॉटम सरफेस फिर से कलर्ड हो गया है। और साथ ही साथ अगर आप साइड के सरफेस देखें तो इन पे डायगोनली आपको पैटर्न्स दिख रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम ऐसे ही और वीडियोस भी आपके लिए लाते रहेंगे। So friends, see you, have fun.